अब हम शुरू करते हैं अध्याय सोलह के प्रश्नावली को। तो अध्याय सोलह का प्रश्नावली एक का प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का अर्थ समझाइए। तो हमें कौन कौन से शब्दों का अर्थ समझाना है? तो हमें समझाना है वर्गांतर का, वर्ग का आकार का, वर्ग की आवृत्ति का, वर्गांक और वर्ग की सीमा का हमें अर्थ समझाना है। तो सबसे पहले हम वर्गांतर को देखते हैं। तो वर्गांतर क्या होता है? किसी वर्ग की उच्च सीमा एवं निम्न सीमा को वर्गांतर कहते हैं। मतलब उच्च सीमा और निम्न सीमा के जो अंतर होते हैं उसको वर्गांतर कहेंगे। तो यहाँ पे देखो एग्जाम्पल में जैसे लिखा हुआ है तो एक और ग्यारह एक ही लाइन में है, ये दोनों क्या है? निम्न सीमा है, ठीक है। और जो डैश दिखा है, डैश दिया हुआ है उसके उस पार दिखाई दे रहा है दस और बीस, वो क्या है? उच्च सीमा। तो अपने अपने जो सीध सीध में जो नंबर है, जैसे कि दस और एक दोनों एक ही सीध में है, तो एक ही सीध वाले नंबर को हम क्या करेंगे, एक दूसरे में घटाएंगे, तो, तो उसका अंतर जो प्राप्त होगा उसी को हम कहते हैं वर्गांतर। ठीक, समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पे देखो दस में एक घटाया तो कितना है, नौ आया। तो दस में एक का अंतर कितना आया, नौ आया। और इसी तरह देखो बीस में ग्यारह घटा दें तो उसका अंतर कितना आ रहा है, नौ आ रहा है। तो जो अंतर डिसाइड हो रहा है और जो अंतर हमें प्राप्त हो रहा है इसको हम कहते हैं वर्गांतर। इसके बाद देख लेते हैं वर्ग का आकार। तो वर्ग आकार क्या होता है? वर्ग की वास्तविक उच्च सीमा तथा वास्तविक निम्न सीमा के अंतर को वर्ग का आकार कहते हैं। तो देखो यहाँ पे संख्या लिखा हुआ है नीचे में एक दो तीन, एक दो चार छः दस ग्यारह तेरह पंद्रह बीस, ठीक है, ये सभी संख्या है। अब इसी संख्या से ही मिलकर क्या बना है, उच्च सीमा और निम्न सीमा बना है। तो देखो इसमें एक भी दिया हुआ है और इसी तरह से देखो दस भी दिया है और ग्यारह भी दिया है और बीस भी दिया हुआ है। तो देखो ये सब क्या है, वास्तविक संख्या, जो दिया हुआ वास्तविक संख्या से ही उच्च सीमा और निम्न सीमा का निर्माण हुआ है, इसी को हम कहते हैं वर्ग का आकार। तो आपको समझ में आ गया होगा वर्ग का आकार, आकार क्या है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अगले को देखते हैं वर्ग की आवृत्ति। तो किसी, किसी वर्ग के अंतर्गत आने वाले पदों की संख्या उस वर्ग की आवृत्ति या बारंबारता कहलाती है। इसे कैसे लिखते हैं, तो बारंबारता या फिर वर्ग की आवृत्ति, तो इसे साधारण समझते हैं। यहाँ पे जो दिया हुआ देखो एक दो तीन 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 चार चार फिर पाँच आठ नौ दस दिया हुआ है और नीचे में लिखा हुआ है एक से पाँच और छः से दस। तो इसके अंतर्गत एक से पाँच के अंतर्गत जितने संख्या आएंगे, ठीक है, जितने संख्या और जो सबसे ज़्यादा अधिक रहेगा जो, जो संख्या उसको हम बारंबारता कहते हैं। तो देखो यहाँ पे एक से पाँच के अंतर्गत अगर संख्या ला रहे हैं तो क्या क्या आ रहा है एक से पाँच के अंतर्गत, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच तक क्या आ रहा है, तो कितने संख्या हो गए टोटल अगर गिने तो, तो ये हो रहा है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ संख्या हो रहा है। अब छः से दस के बीच में देखो कितनी संख्या है, तो आठ नौ और दस, तीन संख्या है। तो कौन बारंबारता कहलाएगा, छः कहलाएगा कि तीन कहलाएगा, ए सॉरी आठ कहलाएगा कि तीन कहलाएगा। तो भाई यहाँ पे जो बारंबारता कहलाएगा वो आठ कहलाएगा। क्यों? क्योंकि सबसे अधिक बार आठ वाले जो पद है, जो एक से पाँच है, उसके अंतर्गत जितने भी संख्या आ रहे हैं इसी पद के अंतर्गत आ रहे हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं वर्गांक की ओर। तो वर्गांक क्या होता है? किसी निश्चित वर्ग की उच्च सीमा एवं निम्न सीमा के मध्यमान को उस वर्ग का वर्गांक कहते हैं। तो देखो उच्च सीमा और निम्न सीमा के बारे में हम पढ़े हैं। तो उच्च सीमा क्या हो गया? जो जो लेफ्ट हैंड साइड में होता है, ठीक है, जो बायां भाग में होता है, और जो दायां भाग में होता है वो क्या होता है? वो होता है उच्च सीमा। निम्न सीमा बायां भाग में और दायां भाग में उच्च सीमा, और उन दोनों को अगर हम जोड़ दें तो, तो जोड़ने के बाद दो से भाग दे देंगे, दो से भाग देंगे तो वह वर्गांक कहलाता है। फिर आते हैं अंतिम में वर्ग की सीमाएं। तो प्रत्येक वर्ग की दो सीमाएं होती है, पहला वर्ग की निम्न सीमाएं होती है और दूसरा उच्च सीमाएं होती है। इसके बारे में हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, ठीक है। तो प्रत्येक वर्ग की दो सीमाएं आपको समझ में आ गए, एक निम्न सीमा और एक उच्च सीमा। ठीक, इसके बाद हम प्रश्न क्रमांक दो को देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक दो है, समावेशी वर्ग एवं अपवर्जी वर्ग में अंतर बताइए। तो समावेशी वर्ग क्या होता है और अपवर्जी वर्ग क्या होता है, इसके बारे में हम पढ़ते चलते हैं और अंतर उसी को हम अंतर में लिखते जाएंगे। तो पहला देख लेते हैं समावेशी वर्ग में। इसमें वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर होता है। तो देखो यहाँ पे निम्न सीमा है और उच्च सीमा है, तो जीरो और देखो लेफ्ट हैंड साइड में जीरो और दस लिखा हुआ है और डैश के उस पार लिखा है दस और बीस। तो क्या है, ये निम्न सीमा है और जो उस पार लिखा है वो उच्च सीमा है। तो निम्न सीमा और उच्च सीमा में देखो तो क्या कहा गया प्रश्न में, इसमें क्या कहा गया कि उच्च सीमा जो है वो अगले वर्ग की निम्न सीमा बनता है। तो देखो वहाँ पे जीरो से दस है, दस अभी उच्च सीमा है, ठीक है, ऊपर में, लेकिन जब वो अगले पद में आता है तो वो क्या बन गया, निम्न सीमा। तो इसी के बारे में उन्होंने जिक्र किया है। अब जाते हैं अपवर्जी वर्ग में। अपवर्जी वर्ग क्या होता है, इसमें वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर नहीं होता है। तो देखो यहाँ पे एक से दस गया है, दस के बाद फिर इसमें क्या था, दस से बीस गया है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं हुआ था, एक से दस और ग्यारह से बीस गया है। तो मतलब क्या है, अंतर अलग अलग रहता है। इसमें देखो नंबर अलग अलग रहेगा अपवर्जी वर्ग में, जबकि समावेशी वर्ग में क्या रहेगा, उच्च सीमा निम्न सीमा में भी होता है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा एक अंतर। दूसरा देखते हैं, इसमें वर्ग की निम्न सीमा और उच्च सीमा दोनों उस वर्ग में समाहित होता है। देखो उच्च सीमा भी और निम्न सीमा दोनों ही उस वर्ग में समाहित है। देख लो भाई, जीरो से दस, दस से बीस, मतलब क्या है, लगातार वो समाहित होते जा रहा है, फिर बीस से तीस जाएगा, तीस से चालीस जाएगा, समझ में आ रहा है। तो इस तरह से आगे बढ़ते जाएगा। अब देखते हैं इसमें अंतर देख लेते हैं। इसमें वर्ग की निम्न सीमा और उच्च सीमा दोनों वर्गों में समाहित नहीं होते। तो देखो दोनों वर्गों में समाहित नहीं है, कैसे भाई, एक से दस गया, फिर ग्यारह से बीस गया, फिर इक्कीस से तीस जाएगा, फिर इकतीस से चालीस जाएगा। तो कहाँ पे आ रहा है, कहीं भी नंबर दोबारा रिपीट नहीं हो रहा है। तो ये अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि समावेशी वर्ग और अपवर्जी वर्ग में अंतर इस प्रकार से ये बनता है।
इसके बाद हम लोग अगले प्रश्न को देखेंगे।